हर बार हार मिल रही है, कोई काम नहीं बनता तो आज से ही सुरू कर दे या दस काम नमबर एक परती दिन सोक और उठने से पहले सबसे पहले जमिन पर अपना दाया पैर रखे ऐसा करने से काम में कभी रुकावड नहीं आती है नमबर दू सुमवार को भगवान सीव के सामने आटक का पांच मुखी दिपक चलाए इसा करने से आपके हर काम सिध होते है नमबर दिन किसी भी महतोपूर काम के लिए घर से निकलते समय तूलसी के पते खाकर निकले इससे आपके काम में किसी भी परकार के रुकावड नहीं आईगी और हर काम में बिज़े प्राप्ती होती है नमबर पांच किसी भी महतोपूर या जोपकार के लिए घर से निकलते समय अगर आप चाते हैं कि आपके काम में रुकावड ना आए तो अपने घर के मुख द्वार से अपना दाया पैर पाले बाहर रखे नमबर च्व अपने हाथ से आटे का पंच मुखी दिया बनाकर हलमान मंदिर लेकर जाए और उसमें सर्चों का तेल डालकर हलमान जी की चडरों में जलाने से हर काम में आ रही बारा दूर होती है नमबर साथ एक नारियल के उपर सिंदूर से तिलक करे और उसे साथ लेकर कारी पर जाए और जब कारी सफल हो तो इस नारियल को गड़ेश जी के मंदिल में अरपित कर दे नमबर आठ हर सनिवार को संद्या कल के समय पीपल की जड़ पर सरसो खतेल का दीपक जलाए और इसके बाद पीपल के पेड़ के साथ बार परिकमा करें इस उपाय से किसी भी कारे में सफल होते हैं नमबर नो हर समार सीव मंदिल जाकर सीव जी को हल्दी मेले हुए दूद जविसे करें और उनके सामने पंचनों की दिया का दीपक जलाए नमबर दस हर सुबा असनान करने के बाद तांबे के लोटे में जल भर कर तुलसी के पौधे में अर्पित करे और तुलसी के पौधे के साथ वार परिक्रमा करे